हेलो डियर स्टूडेंट्स, इस वीडियो में बच्चों हम roman numerals के बारे में पढ़ेंगे। roman numerals मतलब roman number. अभी तक बच्चों हमने जो भी हिंदी में numbers पढ़े हैं वो ज़ीरो से नाइन तक के नंबर से मिलके बनते हैं। कोई भी नंबर हम पढ़ते हैं, कोई भी डिजिट्स पढ़ते हैं तो वो ज़ीरो से नाइन तक के नंबर से मिलके बनी होती है। इसको हम डेसिमल सिस्टम या हिंदू अरेबिक सिस्टम बोलते हैं। बहुत पहले roman numbers यूज़ किए जाते थे, उसके बारे में हम इस चैप्टर में पढ़ेंगे कि roman numbers क्या होते हैं। तो जिस तरह से हिंद डेसिमल सिस्टम में ज़ीरो से नाइन तक के नंबर होते हैं, उसी तरह से roman numerals में अलग तरह से हम नंबर को शो करते हैं। जैसे वन के लिए जो हिंदू अरेबिक न्यूमरल या डेसिमल सिस्टम का जो हम आजकल नंबर यूज़ करते हैं, numerals यूज़ करते हैं, तो उसमें जो वन है उसको हम रोमन में ऐसे वन जैसे ये शो करते हैं, फाइव को वी के जैसे, टेन को एक्स के जैसे, फिफ्टी को एल, हंड्रेड को सी, फाइव हंड्रेड को डी और थाउजेंड को एम अल्फ़ाबेट से शो करते हैं। roman numbers में ज़ीरो नहीं होता। अब हम यहाँ पर वन से थर्टीन तक के नंबर को शो करने के लिए आई, वी और एक्स को यूज़ करते हैं। अब हम देखेंगे कि किस तरह से हम उनको यूज़ करते हैं। तो सबसे पहले वन, टू को हम दो नंबर से वन प्लस वन, थ्री को थ्री नंबर से one plus one plus one, four के लिए हम फाइव माइनस वन करते हैं। फाइव वी को शो करते हैं और उससे लेफ्ट साइड में अगर हम कुछ नंबर लिखते हैं तो वो माइनस होता है और राइट साइड में हम लिखते हैं तो वो प्लस होता है। तो फाइव माइनस वन फोर, फिर फाइव, फिर फाइव में हमने वन राइट साइड में लिखा तो सिक्स, फिर दो नंबर राइट साइड में हो गए तो सेवन, एट। अब उसके बाद नाइन के लिए फिर हम टेन माइनस वन करते हैं, फिर टेन, फिर टेन के राइट साइड में वन लिखा इलेवन और फिर दो डंडे लगाए ट्वेल्व और फिर थर्टीन। इस तरह से हम थर्टीन तक के roman numbers लिखते हैं। तो roman numbers को लिखने के लिए कुछ रूल्स होते हैं जिसको कि हम समझते हैं, अभी पढ़ते हैं। तो बच्चों हम कभी भी चार वन को एक साथ नहीं लिख सकते। ये रूल पहला है कि repetition of numeral one means addition. तो हम तीन बार से ज़्यादा वन को ऐड नहीं कर सकते या सब्ट्रैक्ट नहीं कर सकते। जैसे कि हम दूसरा नंबर है, दूसरा रूल है कि smaller numeral written to the left of a numeral और a greater value means subtraction. यदि कोई छोटा नंबर किसी बड़े नंबर के लेफ्ट साइड में लिखा है, छोटा है तो वो उसके लेफ्ट साइड में लिखा जाएगा। जैसे फाइव और वन दो हैं, तो अब हमने यहाँ पर फाइव लिखा और वन लिखा, तो वन क्योंकि छोटा है फाइव से, इसलिए हम हमेशा फाइव के पहले वन लिखेंगे तो नंबर हो गया फोर। इसी तरह से टेन के पहले वन लिखा तो उसमें से माइनस हो जाएगा, नंबर हो जाएगा nine. Five is never subtracted. V जो हम हैं, जिसे हम फाइव की जगह पर वी यूज़ करते हैं, वो कभी भी हम माइनस नहीं करते हैं। तो इसलिए राइट साइड में हम जब नंबर लिखते हैं तो वो प्लस हो जाते हैं, जैसे v plus one six, v plus two seven, v plus three eight. अब हम नाइन के लिए उसमें चार डंडे ऐड नहीं कर सकते क्योंकि ये तीसरा रूल है कि smaller numeral written to the right of numeral of greater value means addition. जो हमने अभी पढ़ा कि किसी भी roman number के राइट साइड में जब हम कुछ उससे छोटा न्यूमरल लिखते हैं तो वो उसमें ऐड हो जाता है। जैसे ten plus one eleven, ten plus two, क्योंकि ये वन राइट साइड में है। इसी तरह से थ्री राइट साइड में हो गया तो क्योंकि हम तीन ही बार वन ऐड कर सकते हैं, इसलिए हम चार बार नंबर ऐड नहीं करेंगे। इसके बाद बच्चों हम नेक्स्ट थर्टी नाइन तक के numbers को पढ़ना सीखते हैं रोमन लैंग्वेज में। तो वन वी और एक्स को हम थर्टी नाइन तक के नंबर लिखने के लिए यूज़ करते हैं। अब हम एडिशन के रूल को भी फॉलो करेंगे उसके लिए कि रूल नंबर फोर क्या है कि besides one x can also be repeated at most three time, कि आई वन और एक्स को हम मैक्सिमम तीन बार रिपीट कर सकते हैं, लगातार तीन बार लिख सकते हैं। एक्स का बार बार हम रिपीट करते हैं उसका मतलब भी एडिशन होता है। इस तरह से हम इन numbers को अब समझते हैं कि किस तरह से लिखेंगे। इलेवन के लिए टेन प्लस वन, थर्टीन के ट्वेल्व के लिए टेन प्लस टू, थर्टीन के लिए टेन प्लस थ्री, फोर्टीन के लिए टेन प्लस फोर। तो फोर को हमने पढ़ा था वी माइनस वन लिखते हैं, तो इसलिए टेन आई और वी। इसी तरह फिफ्टीन के लिए टेन और वी, सिक्सटीन के लिए टेन प्लस सिक्स, सिक्स को हमने पढ़ा था वी प्लस वन लिखते हैं, तो ten V one x V one, ये हमारा सिक्सटीन हो गया। इसी तरह से सेवनटीन के लिए टेन का एक्स और सेवन लिखेंगे तो सेवनटीन, एटीन के लिए टेन को हम एक्स से शो करते हैं और एट लिखेंगे वी वन वन वन, तो यहाँ पर x V one one one, ये हमारा एटीन हो गया। नाइनटीन में टेन प्लस नाइन तो एक्स वन एक्स, इस तरह से हम इन डिजिट्स को, इन numbers को लिखेंगे। इसके बाद थर्टी सिक्स, थर्टी में हम ten plus ten plus ten तो x plus x plus x, तो ये एक्स एक्स एक्स, ये हमारा थर्टी हो गया। इसी तरह से ये थर्टी वन हो गया। अब थर्टी सिक्स के लिए हमें क्या करना है, ten plus ten plus ten plus सिक्स। तो इसलिए हम x plus x plus x plus six को हम क्या लिखते हैं? We one. तो हमारा इसका रोमन रिप्रेजेंटेशन कैसे हो गया? X x x V one. इसी तरह से हम बाकी के नंबर को भी लिख सकते हैं। अब यहाँ पर बच्चों हमें आ, कुछ नंबर दिए गए हैं हिंदू अरेबिक सिस्टम में, जिसको हमें रोमन numbers को हिंदू अरेबिक में कन्वर्ट करना है। जैसे एक्स एक्स वन वी, तो एक्स एक्स और one V, X X X का मतलब टेन, तो ten plus ten plus four, तो नंबर हो गया ट्वेंटी फोर। अब हम इससे रिलेटेड एक्सरसाइज करते हैं। यहाँ पर कुछ roman numerals हैं जिनको हमें कन्वर्ट करना है, roman numbers में कन्वर्ट करना है। जैसे थर्टी फोर है तो thirty four equal to thirty plus four. Thirty को हम क्या लिखते हैं? एक्स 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 और फोर को वन we, तो ये इसका रोमन प्रेजेंटेशन हो गया। इसी तरह से हम बाकी के नंबर को भी कन्वर्ट कर सकते हैं। इसके बाद बच्चों हम नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। यहाँ पर हमें कुछ roman numbers दिए गए हैं जिनको हमें हिंदू अरेबिक numerals में कन्वर्ट करना है। जैसे फर्स्ट वन यहाँ पर एक्स एक्स वी वन, तो एक्स एक्स मतलब टेन प्लस टेन, तो ये हो गया हमारा ten plus ten plus five plus six, six है ये, तो नंबर हो गया ट्वेंटी सिक्स। इस तरह से हम इनको सॉल्व करेंगे। ये नंबर हो गया थर्टी वन। इस तरह से बाकी के नंबर को भी हम कन्वर्ट कर सकते हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन में हमें tick the correctly written number और क्रॉस करना है जो इनकरेक्ट लिखे गए हैं। जैसे कि फाइव एक्स, ये कोई नंबर नहीं होता तो इसलिए हम इसको कट करेंगे। अब x x V next question में तो हम ये करेक्ट है, ये क्या नंबर है? ट्वेंटी फाइव, तो इसको ये टिक है। इसी तरह से नेक्स्ट नंबर है, ये करेक्ट है क्योंकि ये नंबर है फोर्टीन। तो इस तरह से हमें रूल्स को ध्यान में रखकर नंबर, roman numbers क्या सही लिखे हैं नहीं लिखे हैं उसको फाइंड करना है। इसके बाद हम यहाँ पर कुछ मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस करते हैं। जैसे thirty nine is equal to, तो थर्टी प्लस नाइन, तो थर्टी प्लस नाइन किस में लिखा है? इसमें x x x one x, तो ये थर्टी नाइन हो गया। एंड नेक्स्ट roman number लिखा है, ये क्या लिखा है? ट्वेंटी फोर, तो इसका आंसर ये हो गया। इसी तरह से बाकी के रोम, roman numerals को भी हमें सॉल्व करना है। तो ये था बच्चों roman numerals के बारे में कि किस तरह से हमारा जो हिंदू अरेबिक सिस्टम है, जो डिजिट्स ज़ीरो से नाइन तक की यूज़ करके हम numbers लिखते हैं और roman numbers को किस तरह से एक दूसरे में कन्वर्ट करते हैं। आई होप आपको समझ में आया होगा। Thank you.